हेलो, आज मैं आपको जो विंटर में क्रॉप लगाई जाती है उसके लिए कैसे सॉइल प्रिपेयर की जाती है मैं आपको दिखाती हूँ। ये आप मेरी क्यारी देख सकते हैं। इसमें पहले मैंने स्वीट कॉर्न लगाया हुआ था जो मैंने पहले ही हार्वेस्ट कर लिया है। अगर आप मेरी हार्वेस्टिंग की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप वीडियो के ऊपर आई बटन को क्लिक करके देख सकते हैं। ये इस तरह से एक दराती होती है जिसकी मदद से मेरा हेल्पर स्वीट कॉर्न के पौधे काट रहा है। ये इसी तरह से काटे जाते हैं एक एक करके, आप देख सकते हैं ये। और इसी तरह से हम पूरी काट के क्यारी साफ कर लेंगे, आप देख सकते हैं। और अब ये एक जगह हम इन्हें इकट्ठा कर रहे हैं। इन्हें बांध के फिर हम गौशाला दे आते हैं। ये एक गऊओं के लिए बहुत अच्छा चारा होता है। अगर आप भी इस तरह से ज़्यादा लगाते हैं तो उनको गऊओं को पहुंचा सकते हैं आप गौशाला में। और ये मेरा वही एरिया है जिसमें मैंने लौकी, तोरी और सेम की बेल लगा रखी है और इन्हीं बेलों के नीचे मैंने गोभी लगा रखी है। अगर आप भी इनमें से कोई सब्जी की फसल की जानकारी चाहते हैं तो मेरी पुरानी वीडियो देख सकते हैं, उसमें आपको इन सब्जियों के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। और ये मेरी सेम की बेल देख सकते हैं, इसमें कितनी सेम लग रही है और कितनी फ्लावरिंग हो रही है और सेम बिल्कुल एकदम हरी है। अब मेरे हेल्पर ने सारे जो स्वीट कॉर्न के पौधे हैं ऊपर से काट के अलग कर दिए हैं और नीचे जो इनकी जड़ें हैंगी वो अब फावड़े से खोदकर निकालने लगा हुआ है, क्योंकि इनकी जड़ें नीचे भी काफ़ी जाती हैं। आप जब भी नई फसल लगाएं तो जो पुरानी क्यारी है उसको अच्छे से खोदें ताकि मिट्टी और जो सॉइल है एकदम नरम हो जाए। और अगर लगता है आपको कि मिट्टी काफ़ी सूखी हुई है तो आप उस समय एक बार पानी भी छोड़ सकते हैं क्यारी में ताकि नरम हो जाए मिट्टी। अब देखो इन जड़ों ने कैसे मिट्टी को एकदम पकड़ रखा है। इसके कारण क्या होगा, एयर की कमी हो जाती है। जब आप नई फसल लगाएंगे तो बीज जर्मिनेशन होने में प्रॉब्लम करेगा, इसलिए हमेशा जब भी नई फसल लगाएं तो आप मिट्टी को ज़रूर खोदें। अब आप देख सकते हैं मेरे हेल्पर ने सारी क्यारियाँ खोद दी हैं। अब इनको हम पंद्रह बीस दिन के लिए धूप लगाएंगे। उसके बाद जो डेले हैं उनको फट्टे की मदद से फोड़ेंगे और चारों तरफ डोले बना के क्यारी तैयार कर लेंगे हम।
अब आप देख सकते हैं मेरी क्यारियाँ तैयार हुई हुई हैं, देखने में अच्छी लग रही है ना। इससे मिट्टी को भी थोड़ा रेस्ट मिल गया और अब जो फसल लगाएंगे वो अच्छे से अपनी हार्वेस्टिंग देगी। इसमें मैं ज़्यादातर पत्तेदार सब्जी लगाऊंगी, जैसे पालक, धनिया और दो क्यारियों में प्याज की पॉट डालेंगे हम लोग। बीज लगाने से पहले हम इसमें गोबर की खाद और कंपोस्ट खाद डालेंगे और फिर पानी छोड़ेंगे। इससे जो सॉइल की फर्टिलिटी है वो अच्छी हो जाती है और आपको अच्छी हार्वेस्टिंग मिलेगी। आप देख सकते हैं मेरी क्यारी में कितना खाद डाला हुआ है हमने। अब मैं आपको बिल्ली और उसके किटन दिखाती हूँ। देखो, अपने बच्चों का बहुत ध्यान रखती है, शायद वो उनको फीड दे रही है। हम लोग इसके पास नहीं जाते हैं उतना। अगर आपको मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Okay, bye.